We know the same thing.
Hi friends, welcome back my channel और मैं हूँ रुचि। तो कैसे हैं आप सब? तो आज मैं जो वीडियो लेकर के आई हूँ वो एक रिव्यू वीडियो है, यानी कोई प्रोडक्ट है जो कि मैं यूज़ कर रही हूँ लगभग 2 मंथ से, उसका मैं आज आपके साथ रिव्यू शेयर करने वाली हूँ। वो जो प्रोडक्ट है वो काफ़ी अफोर्डेबल प्राइस में है, आपके बजट में आता है और साथ ही साथ वो ऑल स्किन टाइप्स है, मीन्स आपकी स्किन नॉर्मल है, ड्राई है, सेंसिटिव है, कॉम्बिनेशन है या फिर ऑयली है, कोई भी स्किन है आप उसको यूज़ कर सकते हैं और बहुत ही अच्छा उसका फ़ायदा होता है, बेनिफिट है। क्योंकि मेरी स्किन है ऑयली और गर्मियों में ऑयली स्किन को सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम फेस करनी पड़ती है, बराबर स्वेट आते हैं और मैं बहुत परेशान हो जाती हूँ जब मुझे इस तरीके की प्रॉब्लम होती है, ख़ास तौर पे जब मैं बाहर जाती हूँ उस टाइम। तो इसलिए मैंने इसको परचेज़ किया और मैंने इसको देखा, मैंने इसको purplle.com से लिया है और मैं आपको उसका लिंक जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, आप ज़रूर चेकआउट कीजिएगा। एक बार तो यूज़ करना बनता ही है और क्योंकि ये जो प्रोडक्ट है वो ऑल स्किन टाइप्स है इसलिए, And इसका जो प्राइस है वो भी अफोर्डेबल है, आपके बजट में आता है, कोई हाई इसका प्राइस नहीं है। साथ ही साथ ये paraben, sulphate and cruelty free है, तो बिल्कुल भी इसको स्किप मत कीजिएगा लेना और बिल्कुल भी मत छोड़िएगा, इसको ज़रूर लीजिएगा, खरीदिएगा, यूज़ कीजिएगा। और मैं अगर मैं बोल रही हूँ बार बार कि लीजिएगा तो कोई ये नहीं कि ये प्रमोशन वीडियो है या मुझे इसका कुछ मिला, ऐसा कुछ नहीं है। मैंने खुद इसे परचेज़ किया है purplle.com से, तो आप भी इसको परचेज़ कीजिएगा। मैं इसलिए बता रही हूँ क्योंकि मेरी स्किन ऑयली है और ऑयली स्किन वाले और भी बहुत सारे लोग होंगे, मेरे दोस्त भी हैं बहुत सारे और जो ऑयली स्किन है जिनकी, तो इस तरह की प्रॉब्लम फेस करनी पड़ती है। इस फेस वॉश को अगर आपने एक बार यूज़ कर लिया तो दोबारा किसी फेस वॉश की आपको ज़रूरत नहीं पड़ेगी पूरे दिन भर में आपको। तो ये जो फेस वॉश है वो है फ्लेवर the lotus का refreshing face wash with apple extracts. और ये जो फेस वॉश है इसकी देखिए, मैंने यहाँ पे इसका कोई कवर वगैरह भी नहीं निकाला है, बस मैंने इसको यूज़ करना मैं स्टार्ट कर दी। मुझे लगभग 2 मंथ हो गए इसको यूज़ करते हुए। मैं मंथ मई में ली थी, मई मंथ में, और अब चल रहा है जुलाई, और 2 मंथ से मैंने केवल इतना यूज़ किया है, सिर्फ इतना इसको यूज़ किया है। और आप सोच रहे हो कि इतना 2 मंथ कैसे चल सकता है, because इसलिए क्योंकि इसकी जो क्वांटिटी है वो बहुत ही कम लेनी है, बिल्कुल भी ज़्यादा नहीं। इतनी मतलब इतनी मैंने बताई तो इतनी ही क्वांटिटी आपको लेनी है। इतनी ही क्वांटिटी में ये आपके फेस एंड नेक एरिया को पूरी तरह से कवर कर देता है और आपके फेस को ग्लो करता है, स्मूथ बनाता है, सॉफ्ट बनाता है। और इसका जो स्मेल है बहुत ही अच्छा है, बहुत ही लाइट फ्रेगनेंस है इसकी। और इसका जो इंग्रेडिएंट है वो मुझे काफ़ी अट्रैक्ट किया, क्योंकि इसमें कोई पैराफिन, कोई सल्फेट वगैरह नहीं थे, ये बिल्कुल फ्री है उनसे, और साथ ही साथ ऑल स्किन टाइप से, तो मुझे और ज़्यादा अच्छा लगा। इस तरह के प्रोडक्ट मुझे काफ़ी ज़्यादा अच्छे लगते हैं, अट्रैक्ट करते हैं, जिनमें ये पैराफिन जैसा हम लोग ढूंढते ही हैं कि बिल्कुल फ्री हो उससे, तो कोई केमिकल वगैरह ना हो जिससे कि हमारी स्किन जो है वो हार्श ना हो। तो ये बिल्कुल वैसे ही है, बहुत ही कम इंग्रेडिएंट में बहुत ही अच्छा और बहुत ही अफोर्डेबल प्राइस में ये फेस वॉश है। And इसके साथ ही जिस टाइम मैंने ये मंगाया था उस टाइम ये सिंगल प्रोडक्ट उसका इसका आया था, फ्लेवर the lotus का सिंगल प्रोडक्ट आया था, और अब इसके दो प्रोडक्ट और आ गए हैं। चूँकि मैं इसको काफ़ी टाइम से यूज़ कर रही हूँ, मुझे काफ़ी अच्छा लगा, तो इसके जो दो प्रोडक्ट आए हैं वो भी मैंने परचेज़ कर लिए हैं, बट मैं उसका अभी आपको रिव्यू नहीं दे सकती हूँ। मैं आपको दिखा सकती हूँ कि वो प्रोडक्ट क्या है, बट मैं रिव्यू नहीं दे सकती क्योंकि मैंने अभी तक उसको यूज़ नहीं किया है। वो अभी 2-4 दिन ही हुए हैं इसको आए हुए। तो ये है फ्लेवर the lotus की क्रीम जिसको मैंने अभी परचेज़ किया है। और दूसरा है हमारा शावर जेल, ये भी फ्लेवर the lotus का है, रोज़ एक्सट्रैक्ट्स के साथ। जैसा कि आपको दिख रहा होगा ये लाइट बेबी पिंक कलर का है और मुझे इसकी पैकेजिंग और कलरिंग काफ़ी ज़्यादा अच्छी लगी। और होता है अगर आप कोई प्रोडक्ट लेते हैं उसकी पैकेजिंग या तो आपको बहुत ज़्यादा अच्छी लगती है या फिर उस प्रोडक्ट का कलर काफ़ी अच्छा, कुछ यूनिक सा होता है तो आपको लेने की इच्छा करती है। और साथ ही साथ अगर आप उसका रिव्यू पढ़ते हो और रिव्यू काफ़ी अच्छा निकलता है तो आप सोचते हो एक बार इसको ज़रूर ट्राई करें। तो बिल्कुल ऐसा ही इस क्रीम के साथ भी, इस क्रीम में जितने लोगों ने रिव्यू दिया था उनमें एक बात कॉमन थी, उन्होंने कहा था इस क्रीम को लगाने से आपका फेस ग्लो करेगा। मतलब अगर मैं इस क्रीम को लगाती हूँ तो मेरा फेस जो है वो ग्लो करेगा। तो ये बात मुझे काफ़ी अच्छी लगी क्योंकि ये बात एक नहीं, जितने भी वहाँ जिन्होंने लिया था प्रोडक्ट उन सब ने एक ही बात, ये एक बात नॉर्मल सबने कही थी कि इसको लगाने के बाद आपका फेस ग्लो करेगा। अगर उसके बाद आप कहीं पार्टी वेयर में जा रही हैं, कहीं भी जा रही हैं तो आपको फाउंडेशन कंसीलर लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, इतना ज़्यादा ये ग्लो करेगा। तो मुझे काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगा और वैसे भी एक प्रोडक्ट मैं इसका यूज़ कर रही थी तो मुझे अच्छा ही लगा वो, तो मैंने बिल्कुल भी देरी नहीं किया और इन दोनों प्रोडक्ट को भी खरीद लिया। तो इसका रिव्यू मैं दूंगी आपको बाद में जब मैं इसको यूज़ करूँगी और ये कितना अच्छा है, कितना फ़ायदेमंद है, कितना बेनिफिट है या कितना वर्क करता है, कितनी अच्छी तरीके से, उसको मैं आपको बाद में बताऊंगी। तो अभी तो सिर्फ इस फेस वॉश का मैं रिव्यू दे रही हूँ। वीडियो कैसा लगा ज़रूर बताइएगा, कमेंट कीजिएगा मेरे कमेंट बॉक्स में, लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा मेरी इस वीडियो को। और कोई भी अगर इस फेस वॉश को से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन हो वो आप ज़रूर पूछ सकते हैं मेरे कमेंट बॉक्स में। तो चलिए फिर से मिलते हैं एक और नई वीडियो के साथ। And और हाँ, अगर आप मेरे चैनल में न्यू हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलिए, वो भी बेल आइकन के साथ, ताकि कोई भी वीडियो आए उसकी नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। तो चलिए फिर से मिलते हैं एक और वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, अपना ख्याल रखिए, have a good day, bye bye.